Pro kabaddi season 10 में कुल यहाँ पे चार मैचेस कंप्लीट हो चुके हैं एंड आज के क्या ही मैचेस थे, दोनों ही मैचेस हमें नेल बाइटिंग देखने को मिला एंड इस दो मैचेस कंप्लीट होने के बाद points table में बहुत ही ज़्यादा चेंजेस हमें देखने को मिले हैं। इस वीडियो में आपको pro kabaddi season 10 का नया points table बताने वाला हूँ, कौन सी टीम कौन से रैंक पे है, आइए इस वीडियो में जानते हैं। इससे पहले कि मैं आपको points table बताऊं, मैं आपका सिर्फ थोड़ा ही सा समय लेने वाला हूं। ये है कि जिन्होंने भी Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया फटाफट ज्वाइन कर लो, बहुत कुछ एक्सक्लूसिव अपडेट्स आने बाकी है, जिनको भी जानने हैं तो फटाफट Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक दे देने वाला हूँ, नहीं तो Telegram पे जाके आप at the rate sports univ seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। आज के मैचेस के रिजल्ट की बात की जाए तो पहला मैच तमिल थलाइवास एंड दबंग दिल्ली के बीच में खेला गया था। तमिल थलाइवास की टीम ने दबंग दिल्ली को 42-31 से हरा दिया एंड दूसरा मुकाबला बहुत ही क्लोज था जहां पे Gujarat Giants की टीम ने Bengaluru Bulls को 34-31 के स्कोर से हरा दिया। तो दोनों ही जो लूजिंग टीम थी उनका स्कोर 31 था। Points table स्टार्ट करते बॉटम से स्टार्ट किया जाए तो नंबर 12 पे दबंग दिल्ली की टीम है। दबंग दिल्ली की टीम ने एक मैच खेला है, अपना पहला मैच हारते ही इनके पास जीरो पॉइंट है, स्कोर डिफरेंस इनका माइनस ग्यारह का चल रहा है एंड इनका अगला जो मुकाबला है वो डायरेक्ट Bengaluru Bulls के खिलाफ होगा बेंगलोर लेग में, यानी कि अहमदाबाद लेग में। अब दबंग का जो मैच है वो यहाँ पे नहीं होने वाला है। नंबर 11 से लेकर नंबर 7 तक वो टीमें हैं जिन्होंने अभी तक एक भी मैच नहीं खेला है, like Patna Pirates, Puneri Paltan, Jaipur Pink Panthers, Haryana Steelers and Bengal Warriors की टीम। तो डायरेक्ट हम टॉप सिक्स पे बढ़ जाते हैं। नंबर छः की बात की जाए तो नंबर छः पे तेलुगु टाइटंस की टीम है। तेलुगु टाइटंस की टीम ने एक मैच खेला है, अपना पहला मैच हारते ही आ, इनके पास एक पॉइंट है, स्कोर डिफरेंस माइनस छः का चल रहा है। तेलुगु टाइटंस का जो नेक्स्ट मैच है वो यहाँ पे पटना पायरेट्स के खिलाफ होने वाला है। नंबर पांच पे Bengaluru Bulls की टीम आ चुकी है। Bengaluru Bulls की टीम ने एक मैच खेला है, अपना पहला मैच हारी है, इनके पास एक पॉइंट है, स्कोर डिफरेंस इनका माइनस थ्री का चल रहा है एंड इसी के कारण यहाँ पे नंबर पांच पे एंड इनका अगला मुकाबला बंगाल वॉरियर्स के खिलाफ होने वाला है कल के दिन। नंबर चार पे यूपी योद्धास की टीम है। यूपी योद्धास की टीम ने एक मैच खेला है, अपना पहला मैच हारते ही इनके पास एक पॉइंट है एंड इनका भी जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे माइनस थ्री का चल रहा है एंड यूपी योद्धास का जो अगला मुकाबला है वो यहाँ पे हरियाणा स्टीलर्स के अगेंस्ट होने वाला है। नंबर तीन पे यू मुंबा की टीम है। यू मुंबा की टीम ने एक मैच खेला है, अपना पहला मैच जीतते ही इनके पास टोटल पांच पॉइंट्स है एंड इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे प्लस थ्री का चल रहा है। यू मुंबा की टीम अपना पहला मैच जीती यूपी योद्धास के अगेंस्ट एंड बहुत ही अच्छे फॉर्म में है एंड जो अगला मुकाबला यू मुंबा का होने वाला है वो यहाँ पे Gujarat Giants के अगेंस्ट होगा, वो भी उन्हीं के होम लेग में अहमदाबाद में। नंबर दो की तरफ बढ़े तो नंबर दो पे तमिल थलाइवास की टीम है। तमिल थलाइवास की टीम ने आज बहुत ही अच्छा प्रदर्शन दिखाया, एक मैच खेली, अपना पहला मैच जीतते ही इनके पास पांच पॉइंट्स हो चुके हैं एंड इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे प्लस ग्यारह का चल रहा है। तमिल थलाइवास का जो अगला मुकाबला है वो यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स के खिलाफ होगा एंड अभी नहीं होगा, एक हफ्ते के बाद होगा। एंड नंबर एक की बात की जाए तो नंबर एक पे होम टीम Gujarat Giants की टीम है, इन्हीं का लेग चल रहा है एंड धमाल मचा रही है। दो मैचेस खेले, दोनों मैचेस जीत के 10 पॉइंट्स कंप्लीट कर चुकी है एंड इनका जो स्कोर डिफरेंस है वो यहाँ पे प्लस नाइन का चल रहा है। Gujarat Giants का जो अगला मुकाबला है वो यहाँ पे यू मुंबा के अगेंस्ट होने वाला है अहमदाबादी में। तो अभी आपकी फेवरेट टीम कौन से रैंक पे है आप कमेंट करके जरूर बताएगा। आज के दो मैचेस की बात की जाए तो पहला मुकाबला सीजन नाइन की फाइनल टीम फाइनलिस्ट टीम जो यहाँ पे Puneri Paltan and Jaipur Pink Panthers की टीम थी उन दोनों के बीच में होगा एंड दोनों ही टीम्स अपना पहला मैच खेलेगी pkl 10 का, रात के आठ बजे होगा। दूसरा मुकाबला Bengaluru Bulls and Bengal Warriors के बीच में खेला जाएगा। बेंगलोर की टीम अपना पहला जीत इस मुकाबले में ढूंढना चाहेगी, वहीं पे बंगाल वॉरियर्स की टीम अपना पहला मुकाबला pkl 10 का खेलेगी। इस मैच के क्या प्रिडिक्शन आपके रहने वाले हैं आप कमेंट करके जरूर बताएगा। एंड ये जो मैच के प्रीव्यूज है वो आपको कल सुबह देखने को मिल जाएगा। एंड साथ ही साथ यहाँ पे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, कुछ अपडेट्स आने बाकी है वो मैं आपको Telegram पे शेयर कर देने वाला हूँ। तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.